हरे कृष्णा। तो टॉपिक है no contact, what's going on in their life. ठीक है, क्या चल रहा है उनके लाइफ में, तो देखते हैं, थोड़ा सा झांकते हैं, just try to know what is going on in their life. Okay, तो ये एक pickacard reading होने वाली है। ओके, और हमारे यहाँ पे दो ऑब्जेक्ट्स मैंने रखे हुए हैं, ठीक है, मिकी माउस इन हाउस, ठीक है, प्लूटो, राइट। ओके, तो आपको इन दोनों में से किसी भी ऑब्जेक्ट को चुनना है एंड उसके बाद हम देखेंगे कि रीडिंग क्या आती है। Okay, so let's start with this Mickey Mouse. Okay, तो मैं पहले से ही कार्ड चुन लेता हूँ इन दोनों के लिए ताकि आसानी हो, ठीक है। मैं टाइम स्टैम्प डाल दूंगा कि कब मैं रीडिंग शुरू करने वाला हूँ, ठीक है। सो कुछ समय दीजिए मुझे कार्ड्स चुनने में, ठीक है। मैं इसमें से कार्ड चुनता हूँ। ओके, तो मिकी माउस के लिए आठ कार्ड चुनते हैं, ठीक है। ओके, वन टू, ठीक है, three four five, okay, six seven, अब बस एक ही कार्ड चाहिए, एट, ठीक है। तो आठ कार्ड आ गए मिकी माउस के लिए। अब चुनते हैं प्लूटो के लिए आठ कार्ड, ठीक है। One two, okay, three four and five, ठीक है, सिक्स और सिक्स आ गया, ठीक है। अब ये है सेवन और बस एक ही कार्ड चाहिए जो कि है ये। ओके, एट कार्ड्स आ गए, ठीक है। तो इसे मैं अब साइड में रखता हूँ और अब चुनते हैं लव मैसेजेस, ठीक है। दो दो लव मैसेज चुनते हैं, तो उसके लिए चुनते हैं मिकी माउस के लिए दो love messages, okay, and Pluto के लिए चुनते हैं दो लव मैसेजेस, ठीक है। तो आ गया, चलो इसे भी साइड में रखते हैं, ठीक है। सो कार्ड्स मैंने चुन लिए हैं, अब देखते हैं रीडिंग। तो शुरू करते हैं रीडिंग, शुरू करते हैं अंताक्षरी लेके प्रभु का नाम, <laughs> काइंड ऑफ थिंकिंग। तो यहाँ पे देखते हैं मिकी माउस के लिए क्या रीडिंग आती है, जिन्होंने भी चुना है मिकी माउस को। ओके, तो ये हम बाद में देखेंगे love messages. Let's take a look at the cards. Okay, तो यहाँ पे मैं रखता हूँ, स्ट्रेट टू स्ट्रेट है, रिवर्स टू रिवर्स है कार्ड्स, ठीक है। तो मैं वैसे लूँगा रीडिंग, आठ कार्ड रखता हूँ मैं यहाँ पे। ओके, ट्रम्प कार्ड काफ़ी आ रहे हैं। ओके, देखो यहाँ पे कौन कौन से कार्ड आ गए हैं, बहुत ही अच्छा लग रहा है आज मुझे इन कार्ड को देख के, पता नहीं क्यों, पर I am feeling wonderful and बहुत ही खुश महसूस कर रहा हूँ, पता नहीं ऊर्जा अचानक से आ गई है यहाँ पे, दैट्स समथिंग गुड। ओके, तो ट्रम्प कार्ड है यहाँ पे, आई मीन द टावर कार्ड, ठीक है, मेजर अरकाना से है। द सन कार्ड एक ट्रम्प कार्ड हम इसे कह सकते हैं, ये एक ट्रम्प कार्ड है। ओके, सो देखते हैं यहाँ पे एग्जैक्टली सिचुएशन क्या है। ओके, कार्ड्स क्या है वो देखते हैं। ये है किंग ऑफ पेंटाकल्स, ठीक है, जो कि है रिवर्स्ड। ये है किंग ऑफ कप्स, तो दो किंग पहले ही आ चुके हैं, ठीक है, एक रिवर्स्ड है एंड एक स्ट्रेट है।
अरे ये क्यों नहीं आ रहा? ठीक है, अभी आ रहा है। ओके, फोकस में। अ, ये है एट ऑफ पेंटाकल्स, ठीक है, ये एट ऑफ पेंटाकल्स है। ओके, एंड ये है the tower, if you can notice this clearly, ठीक है। उसके बाद है द सन, ठीक है, सन है यहाँ पे। ओके, अ, फिर है यहाँ पे नाइट ऑफ पेंटाकल्स, ठीक है, नाइट ऑफ पेंटाकल्स भी है यहाँ पे। ओके, फिर आ गया ट्रम्प कार्ड। ओके, ये है रिवर्स्ड, ठीक है, रिवर्स्ड है। एंड फिर ये भी है एक क्वीन ऑफ कप्स, ठीक है, एंड ये है रिवर्स्ड, ठीक है। देखते हैं अभी रीडिंग क्या आती है। Okay, we are connecting to this messages. Okay, let's find out कि रीडिंग क्या आती है। Okay, so let's focus. No contact zone में है एंड क्या चल रहा है उनके दिल में, ठीक है। देखो दो किंग आ गए हैं, एक किंग स्ट्रेट है, एक किंग रिवर्स है। तो क्या है, देखो पहला जो कार्ड है वो है किंग ऑफ पेंटाकल्स, ठीक है, ये कार्ड रिवर्स आ गया है, किंग ऑफ पेंटाकल्स, ठीक है। पेंटाकल्स अर्थ साइन है एंड, uh, कहीं ना कहीं पे अगर हम इसे डाउन, uh, देखते हैं तो मीनिंग यहाँ पे निकलती है, क्योंकि हम सभी कार्ड से इसको कनेक्ट कर रहे हैं, तो ये रीडिंग में ऐसे मैसेज मीनिंग आ रही है कि यू नो ये प्रैक्टिकलिटी को कहीं ना कहीं पे छोड़ रहे हैं, यू नो, एंड उसकी तरफ ध्यान नहीं दे रहे हैं, जो कि काफ़ी अच्छी बात है, यू नो। देखो तू तू मैं मैं हर एक पर्सन के बीच होती रहती है एंड उसके लिए कई बार यू नो वजह भी नहीं लगती। यूँ ही कई बार होता है कि तुमने ये ग्लास यहाँ पे क्यों रखा, तुमने ये बिहेव क्यों किया, यू नो क्या तुम मुझ पर शक कर रहे हो, यू नो। तो बातें कहीं पे ऐसी ही बदलती है एंड आगे चलती रहती हैं। कहीं ना कहीं पे फिर आक्रोश होता है, आक्रंदन होता है या फिर कश्मकश होती है। We could feel like that कि what is exactly happening. Okay, तो कहीं ना कहीं पे पिंक किंग ऑफ पेंटाकल्स जो यहाँ पे दिख रहा है, यहाँ पे उन्होंने प्रैक्टिकलिटी साइड को साइड में रखा है, यू नो। देखो क्या होता है ना कि एक, अ, जवाब हमें मिलता है कई बार आगे जाके कि क्या यही है जो मुझे चाहिए था, यू नो। अगर प्यार है आपकी तर, आपके सामने, ओके, और चॉइसेस हैं, तो आप किसको चुनोगे, यू नो। ये बहुत बड़ी बात होती है। अगर आप प्यार को चुनते हैं तो ऑलरेडी आपको सब कुछ मिल जाता है, अब और <laughs> क्या चाहिए। मैं बीके सूरज भाई का एक प्रवचन सुन रहा था एंड उन्होंने बहुत अच्छा कहा। ओके, उन्होंने कहा कि, अ, यू नो, उनको जो बाबा थे वो कहते थे कि यू नो, अ, शांति एंड फिर आत्मसमाधान, मतलब ऐसी कुछ बातें कह रहे थे कि बहुत ही, अ, महत्वपूर्ण गुण है एंड ये खजाना है। तो कह रहे थे ये कैसा खजाना है, लेकिन उनको बाद में बिलीव हुआ जब लोग आते थे उनकी तरफ, वो भी लोग जिनके पास करोड़ों थे। इमेजिन करोड़ रुपए है उनके पास, फिर भी वो दुखी है और इतने दुखी है कि बाबा को बोल रहे थे कि ऐसा लगता है कि अभी के अभी मर जाऊँ, you know ये थॉट उनके दिल में आ रहा है। मतलब पैसे होने के बावजूद सारा कुछ मिल सकता है, you know five star hotel में रह सकते हैं, टॉप गाड़ी में घूम सकते हैं, लेकिन फिर भी खुश नहीं है। तो खुशी अलग बात है, you know पैसे से इसका कुछ लेन देन नहीं है, है ना, ये यहाँ पे साबित होता है। वैसे इस व्यक्ति को समझना है कि प्रैक्टिकलिटी जो है वो एक तरफ है, प्यार एक तरफ है, you know और प्यार जो होता है वो काफ़ी बढ़ता रहता है। तो कहीं ना कहीं पे इस व्यक्ति को ये रियलाइजेशन हो रहा है कि सच्चा प्यार ही सब कुछ है, you know. आपने देखा होगा कि कुछ लोग होते हैं जो सिर्फ चंद पैसों के लिए अपना गांव छोड़ देते हैं या फिर शहर छोड़ देते हैं, अपनी फैमिली को तक तो छोड़ देते हैं, you know and कुछ लोग तो कंट्री भी छोड़ देते हैं। तो you know family बोलती है कि हम यहाँ पे हैं एंड मेरे हस्बैंड वहाँ पे रहते हैं, you know तो क्या मिलता है उनको? पैसा तो मिलेगा, लेकिन जो पल आपको मिलने चाहिए, you know तीन साल, पाँच साल, दस साल तक वो विदेश में रहे, दस साल तक आप एक दूसरे से दूर हैं, क्या मिल रहा है आपको, you know तो ये बात इनको समझ में आ रही है, something which is very important, कि practicality is not very important. हर बार ज़रूरी नहीं होती, you know practicality कहीं कहीं पे है, लेकिन उससे भी बढ़िया होती है बात प्यार। जैसे कि किसी का एक्सीडेंट हो गया है, कोई कह रहा है प्रैक्टिकलिटी से भाई मैं क्यों इनको मदद करूँ, you know लेकिन अगर प्यार है आपके दिल में तो आप कह सकते हैं कि ये भी किसी का भाई है, you know चलो मैं उसको मदद करता हूँ, तो उसके प्राण बच सकते हैं, you know so that is something which is cool. हालांकि यहाँ पे एक कार्ड आ रहा है जो कि किंग ऑफ कप्स, तो यहाँ पे ये व्यक्ति ज़्यादा पैशनेट हो रहा है आपकी तरफ, उसको महसूस हो रहा है, याद आ रहा है, कुछ पल उसको याद आ रहे हैं, कुछ बातें इसको याद आ रही हैं कि क्या है, मतलब प्यार ही वो जगह है जो उसको चाहिए, you know and that is something cool, okay. और यही वो बात है, मतलब आदमी कितना भी बड़ा क्यों ना हो, कितना भी बड़ा हो, सिर्फ थोड़ी सी ही ज़मीन उसे लगती है दफनाने में, है ना। एंड जलाना है तो फिर आप कह सकते हैं कि राख तो मटके में ही आती है, मटके में ही आप राख लेके जाते हैं और विसर्जित करते हैं। तो that is something cool about it. King of cups है यहाँ पे, तो ये समझ रहा है कि प्यार की अहमियत क्या है, you know अगर आपसे रूठ के चले गए थे या फिर नफरत कर रहे थे या फिर कोई भी बात थी, you know कई बार प्रिंसिपल्स जो होते हैं वो इंसान फॉलो करता है, शान से कहता है कि मैंने अपने पूरे लाइफ में मेरे प्रिंसिपल्स को कभी तोड़ा नहीं, that is wonderful, ठीक है। लेकिन अगर आपके पास आपकी फैमिली है और आपके कारण आपकी फैमिली दुखी हो रही है तो आपके प्रिंसिपल थर्ड क्लास के हैं, that is something important, you know. अगर सभी फैमिली एक ही प्रिंसिपल के ऊपर जी रही है तो नो इश्यूज एट ऑल, आप खुश रहिए या दुखी रहिए, वो आपका मसला है। लेकिन सिर्फ आपकी वजह से अगर कोई खुश नहीं हो रहा है ये कहीं ना कहीं पे गलत है और ये व्यक्ति समझ रहा है। किंग ऑफ कप्स में इसको महसूस हो रहा है कि मेरी कुछ रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं, मेरी खुशियाँ मेरे हाथ में हैं, मेरे साथ है और मैं उसे अपना नहीं रहा हूँ, तो मुझे मेरी खुशियाँ कैसे वापस पानी है, इसके बारे में वो सोच रहा है, ठीक है। देखो यहाँ पे एक ट्रंप कार्ड है जो कि है रिवर्स्ड, ठीक है। तो इसको मालूम पड़ा है कि भाई मेरे हाथों से बहुत कुछ गंवा चुका हूँ मैं, बहुत कुछ जा चुका है, you know. And कई बार क्या होता है कि कुछ लोग रूठते हैं, ओके, मान लीजिए सिर्फ दो दिन हुए, दो हफ्ते हुए, दो साल हुए, you know. कुछ होते हैं लोग शादीशुदा होने के बावजूद you know एक दूसरे से बात नहीं करते हैं एंड फिर दो साल पाँच साल तक दूर रहते हैं, you know. And uh, फिर अगर कभी मन हुआ तो बात करते हैं एंड फिर इकट्ठा भी आते हैं या फिर यूँ ही रहते हैं। तो ये वो समझ रहा है कि टाइम ऑलरेडी जा चुका है, you know, time जा चुका है, बहुत ही वैल्यूएबल टाइम, मतलब जिसमें बहुत कुछ हो सकता था। आप कहाँ कहाँ पे घूमने जा सकते थे एंड आप जो कुछ भी कर सकते थे, you know, लेकिन आपने नहीं किया, तो क्या है ये, you know, something that is very important. ये जान रहा है कि क्या गंवा दिया मैंने, एंड ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है। अगर आपको वैल्यू ही नहीं हुई किसी बात की तो आप आगे कैसे बढ़ोगे, you know, that is something cool. Value होनी चाहिए, समय की वैल्यू होनी चाहिए, रिश्तों की वैल्यू होनी चाहिए, एक दूसरे के प्यार की वैल्यू होनी चाहिए। अगर प्यार नहीं है तो वैल्यू नहीं होगी, एंड अगर वैल्यू नहीं है तो आप अंडरस्टैंड नहीं करोगे एक दूसरे को, you know. मैंने कुछ खो दिया, क्या खो दिया? जब आप किसी दूसरे को देखते हैं, you know, मान लीजिए आपकी उम्र तीस साल है, पैंतीस साल है या पच्चीस साल है, जो भी है, आप देख रहे हैं कि सत्रह अठारह साल के you know couple घूम रहे हैं। इमेजिन सत्रह आठ अठारह से लेके आप पच्चीस के हैं, ओके, सात साल का फ़र्क है ऑलमोस्ट, सात से आठ साल का। इतने साल आपने क्या किया है, you know. मान लीजिए बीस साल की उम्र में हम लोग प्यार हो गया था, इक्कीस साल तक आपने प्यार किया और इक्कीस से पच्चीस तक आप दूर रहे हैं, चार साल का डिफरेंस है, और आप इस कपल को देख रहे हैं, इनके पास कितने सारे साल हैं एंजॉय करने के, एवरी मोमेंट। अगर हाथ में हाथ भी पकड़ रहे हैं या फिर साथ में चल रहे हैं, एक दूसरे को कॉल भी कर रहे हैं, कितनी अच्छी बात है, you know. देखो हर कोई जॉब करता है, पैसे कमाता है, बिजनेस करता है, कुछ ना कुछ तो चलता रहता है कि एटलीस्ट थोड़े तो मतलब मेरे पेट के लिए तो मैं थोड़ा कमा ही लूँगा। लेकिन जो ज़रूरी बात होती है वो है एक दूसरे का साथ निभाना, you know. तभी आप समझ सकते हैं कि हाँ ये प्यार है, वरना प्यार क्या है। एंड ये इस व्यक्ति को समझ में आ रहा है कि मैंने बहुत सारा समय गंवा दिया है। अगर इसको ये वैल्यू अभी हो रही है तो ये आपके पास आने की जिद्दोजहद ज़रूर करेगा, ठीक है। यहाँ पे नाइट ऑफ पेंटाकल्स, तो यहाँ पे दिख रहा है कि ये आपकी तरफ आने की थोड़ी सी होड़ लगा हुआ है, you know, मतलब उसको लग रहा है कि कैसे भी करके भले मैं you know थोड़ा सा अ, परेशान भी क्यों ना हो जाऊँ या फिर मुझे बहुत सारी मेहनत ही क्यों ना करनी पड़े, I will try to connect with you, you know, जो मेरा खोया प्यार है मैं उसे वापस पाने के लिए बहुत कोशिश करूँगा। ये इसलिए आ रहा है क्योंकि ये जान रहा है, जान चुका है कि प्यार क्या है।
इसकी वैल्यू क्या है यू नो कुछ लोग सेपरेट रहते हैं, सिंगल रहते हैं, उनको कोई फ़र्क नहीं पड़ता। साधु संन्यासी होते हैं वो तो अलग ही बात है, लेकिन कुछ लोग जो होने के बावजूद भी ना होने का ढोंग रचते हैं, उनको फिर बाद में पछतावा होता है और कुछ नहीं होता, यू नो। ये मतलब यूँ हो गया कि आपके पास कार है और आप कहीं घूमने ही नहीं गए, तो कार रखी क्यों है? सिर्फ दिखाने के लिए, है ना? तो ये सब इनको समझ में आ रहा है कि भाई जो मेरा है, जो मुझे पाना है, एंड अब मुझे लड़ाई लड़नी है, यू नो, उनको बताना है कि मैं बदल चुका हूँ या फिर मुझ में नया जोश आ गया है, मुझमें नई क्षमता आ गई है, मेरे सपने अब अलग है, यू नो। कई बार कुछ लोग जो होते हैं वो किसी भावनाओं में बह जाते हैं कि मुझे पैसा कमाना है, मुझे यहाँ जाना है, वहाँ जाना है, यू नो, चलता रहता है। लेकिन फिर समय आता है कि मैंने क्या पाया, यू नो, जब आपको किसी का साथ नहीं मिलता and you just feel like that, तब क्या होता है, ओके, एंड uh, इंसान फिर रो देता है। इस्कॉन के एक uh, संत है, ठीक है, एंड uh, उनके पिताजी उनको पाने के लिए कितने तरस रहे थे, उनसे बात करने के लिए आते थे, लेकिन वो उनसे कभी बात नहीं करते थे। फाइनली एक दिन ऐसा आ ही गया जब उन्होंने प्राण त्याग दिया। तब ये चले गए और उनके चरण पकड़ के रो गए, रो दिए, लेकिन तब तक समय आ चुका था, अब वो वापस कभी नहीं आने वाले थे, यू नो। तो ये व्यक्ति आपको पाना चाहता है, इसको समझ में आ रहा है कि मैंने क्या लूज़ किया है एंड अब मुझे पाना है। लड़ाई इसलिए क्योंकि आपने उनका वो रूप देखा है जिसके कारण आपको दुख हुआ है, और आज यही व्यक्ति आपके पास आ रहा है अलग रूप लेके कि मैं तब अलग था, अब अलग हूँ, है ना। जैसे कि आपने अगर टर्मिनेटर मूवी देखी है तो दो टर्मिनेटर दिखते हैं, यू नो, एक सेना से भेजा हुआ, यू नो, एक मशीन से भेजा हुआ, दोनों लड़ते हैं, लेकिन मकसद अलग होता है, है ना। तो वैसे वो बता रहा है कि मेरा अभी का मकसद अलग है, ठीक है। यहाँ पे है द सन कार्ड, ये काफ़ी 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 यू नो पॉजिटिव फील कर आपके बारे में, ठीक है। शायद विद इन अ वीक और टू आपसे मिलने के लिए आ सकते हैं, ओके। थर्टी फर्स्ट दिसंबर तो नज़दीक आ ही रहा है, तो maybe this is the time जो वो सोच सकते हैं, यू नो। एंड यहाँ पे अगर हम बात सक, बात करते हैं तो कहीं ना कहीं पे मुझे लग रहा है कि उनके हॉरोस्कोप में कुछ चेंजेस हो चुके हैं, यू नो, मतलब ग्रहों की जो गति है वो बदल चुकी है, एंड जहाँ पे कोई नेगेटिव एस्पेक्ट था, यू नो, वो चला गया है। तो अंतर्दशा अच्छी चालू है, ओके, या फिर कोई ग्रह बलशाली हुआ है, ओके, तो ये समथिंग वेरी पॉजिटिव है अबाउट दिस पर्सन। तो ये व्यक्ति आपकी तरफ आ रहा है और उसे अच्छा लग रहा है कि अगर मैं आपकी तरफ आ रहा हूँ तो कुछ अच्छा ही होगा, नेगेटिव जो है वो चला जाएगा और उसके लिए मुझे अगर कुछ सहन करना पड़े तो मैं करूँगा, यू नो। तो सन कार्ड है, सभी तरफ पॉजिटिविटी है, ये आपको पाना चाहता है एंड आपके साथ फैमिली स्टार्ट करना चाह रहा है, जो कि काफ़ी अच्छी बात है, you know. The person want to have a family with you.
ये देखो लोनलीनेस में इंसान कब तक जिएगा, है ना? दोस्त दोस्त हैं लेकिन कब तक दोस्त रहेंगे? दोस्त की भी शादी होगी, दोस्त के भी बच्चे होंगे, दोस्त अपनी बीवी को देखेगा आपको देखेगा, यू नो। तो एक क्वेश्चन है यहाँ पे। तो ये व्यक्ति आपको फिर पाना चाहता है कि I want you, that's it, I want you, nothing else, ठीक है। अब जो नेक्स्ट कार्ड है यहाँ पे वो है एट ऑफ पेंटाकल्स, ठीक है। एट ऑफ पेंटाकल्स हमें यहाँ पे दिख रहा है, तो इसमें हमें क्या मिल रहा है? ओके, देखो ये व्यक्ति अभी सोच रहा है कि मुझे नए से शुरुआत करनी है, नए से, ओके। मे बी आप जहाँ पे रह रहे हैं वहाँ पे आ सकता है, अपना अच्छा जॉब, अच्छी पोजीशन आपके लिए छोड़ भी सकता है, जो कि काफ़ी अच्छी बात है, यू नो। देखो इंसान को एक तो एक चीज़ फॉलो करनी चाहिए, आप एक साथ दो कश्तियों में नहीं बैठ सकते, है ना। एंड ये एक बात होती है जो अंडरस्टैंड करनी बहुत इंपॉर्टेंट है। एक गलती एंड क्या होगा, क्या से क्या होगा। इलॉन मस्क का नाम तो आपने सुना होगा, यू नो, उन्होंने काफ़ी ऐसे फैसले किए जो कई बार जिन्होंने उनको मुश्किल में डाला। फॉर एग्जांपल स्पेसएक्स उन्होंने क्रिएट किया था, तीन लॉन्चेस फेल गए, फोर्थ लॉन्च सही हुआ, मिशन टेक ऑफ हुआ, and finally he got lots of funds and now he is I think number two billionaire in the world, है ना। तो सुनने को अच्छा लगता है कि ऐसे भी व्यक्ति हैं। असल ज़िंदगी में अगर आप देखोगे तो सत्तर से अस्सी प्रतिशत आपको लोग ऐसे दिखोगे जिन्होंने बिजनेस ट्राई किया, बहुत बड़ा फेलियर हुआ एंड फैमिली को भी उनके लिए हार्ड वर्क करना पड़ा, बीवी को भी जॉब करना पड़ा। उनके बारे में कौन सोचता है? You just look at just one side, लेकिन वन साइड इंपॉर्टेंट नहीं है, ऑल साइड्स आर इम्पोर्टेंट, है ना। ट्रायंगल का सिर्फ एक ही कोण देख के आप आगे नहीं बढ़ सकते। It's not forty five degrees, it's all forty five, forty five, forty five, ठीक है, तब ये एक, एक कोण बनता है। मतलब ये जो एक ट्रायंगल है ये आपके लिए इंपॉर्टेंट या स्क्वायर है वो इंपॉर्टेंट है, सिर्फ एक कड़ी ना देखे। और ये व्यक्ति यही कर रहा है, ये व्यक्ति हर कड़ी को जोड़ना चाहता है, यू नो। इसके लिए आप ही वो इम्पोर्टेंट फैक्टर है जो इसे खुशियाँ प्रदान कर सकते हैं, यू नो। अगर ये सच में आपके बारे में सोच रहा है तो भले ये बिलियनियर है, मिलियनियर है, करोड़पति है, ठीक है, या लखपति है, ये सब कुछ छोड़ छाड़ के आपकी तरफ आ सकता है, जस्ट बिकॉज इसको एहसास हुआ है कि आप इसके लिए कौन है, ठीक है। देखो यहाँ पे दो कार्ड बचे हैं जो कि है द टावर, ठीक है। तो टावर यहाँ पे इसलिए आ चुका है क्योंकि यहाँ पे कुछ चीज़ें हो सकती हैं, उसके लाइफ में बदलाव होने के आसार दिख रहे हैं, ओके। अब देखो बदलाव हर किसी के लिए बेहतरीन तो नहीं होते हैं, या हम कहते हैं कि ग्लोबल वार्मिंग हो रही है तो अभी यू नो बारिश कभी बहुत ज़्यादा होती है, कभी गिरती ही नहीं, ठीक है। ठंड कभी बहुत ज़्यादा गिरती, मतलब चेंजेस इतने होने लगे हैं कि आप सोच नहीं सकते। ये बदलाव की शुरुआत है, है ना। वैसे ही अगर इनके ज़िंदगी में कुछ तूफ़ानी होने वाला है, अगर आपके साथ वो नया चैप्टर शुरू करने वाले हैं, तो किसी चीज़ को इनको छोड़ना ही पड़ेगा।
एक मूवी देखी थी मैंने गुलाब जाम करके, ठीक है, तो वहाँ पे वो लड़का नैरेट भी कर रहा था बीच बीच में, तो उसने कहा था कि यू नो उसके पास एप्पल का लैपटॉप था, ओके, एंड लैपटॉप में सब चीज़ें थी यू नो जो उसको ऑफिस से कनेक्ट करती थी। तो जिससे वो सीखना चाहता था उसको वो कुछ बोलता है और वो गुस्से में आके इसका, इसके लैपटॉप के ऊपर आई थिंक पानी फेंक, फेंकती है एंड लैपटॉप को नीचे फेंकती है। पहले तो ये बहुत गुस्सा होता है, लेकिन बाद में उसे लगता है कि जैसे यू नो जादूगर के प्राण होते हैं यू नो पंछी में, वैसे इसके प्राण उस लैपटॉप में थे। अब लैपटॉप चला गया तो जॉब भी चला गया, अब इसे किसी भी बारे में सोचने की ज़रूरत नहीं थी, ये फ्री था। सो देखो चेंजेस तो बहुत बड़ा हुआ, लेकिन उसे अंत में वो मिला जिसके कारण उसको सुकून मिला। तो इनकी लाइफ में ऐसे एक शुरुआत होने वाली है। And the final card is queen of cups. Okay, I think आप अभी भी उनसे रूठे हुए हैं, ठीक है, एंड इनको आपको मनाना पड़ेगा। ये आपको मना सकते हैं डेफिनेटली, लेकिन <laughs> थोड़ा तो आप आई थिंक इनके मतलब थोड़ा आप समय लोगे, यू नो अगर ये आपकी तरफ खुद अप्रोच कर रहे हैं, थोड़ा आप भाव खाओगे या फिर थोड़ा आप कहो कि ऐसे ऐसे <laughs> so you would say that अभी आप आ रहे हो जब मैंने इतना सारा वेट किया सिर्फ आपके लिए, ठीक है। तो यस, एंडिंग तो बहुत अच्छी लग रही है मुझे एंड काफ़ी अच्छी चीज़ें इनकी लाइफ में होने वाली हैं। So just get ready for that, ठीक है। तो ये था रीडिंग फॉर मिकी माउस, ठीक है। काफ़ी पॉजिटिव एंड अलग रीडिंग निकला। I am very happy about this. मैंने कहा ना कि एनर्जी बहुत अच्छी लग रही है मुझे, ठीक है। अब देखते हैं this one that is Pluto. Pluto की एनर्जी क्या आ रही है। ओके सॉरी, कार्ड्स कुछ रह गए वो देखते हैं, ठीक है। ओके, ये दो कार्ड आ गए, ठीक है। तो देखते हैं कार्ड्स क्या कहते हैं। ओके, पहला कार्ड है गिफ्ट। वाह, you are the greatest gift God has given to me. मतलब ये आपको इतना पसंद कर रहे हैं एंड अभी इनको मालूम हो रहा है कि आप ही इनके लिए अमूल्य हो। यू नो हम कहते हैं डायमंड अमूल्य है, लेकिन इनके लिए आप अमूल्य हो। यू नो आप इनके लिए वो हो जो इन्होंने कभी सोचा भी नहीं था। You are just amazing auspicious to them. You know जब आप इनकी ज़िंदगी में आते हैं तो इनकी ज़िंदगी में मिठास अपने आप ही आती है, इन्हें वापस से मिठास को ढूंढने की ज़रूरत नहीं पड़ती, ठीक। एंड नेक्स्ट कार्ड जो है वो है heaven. Heaven is a place on earth with you. जब भी आप इनके साथ होते हैं तो ये हेवन में महसूस करते हैं। मतलब स्वर्ग की अप्सरा, रंभा, उर्वशी, मेनका, आप ही तो हो, आप में ही वो सब बातें हैं, यू नो आपके अलावा उन्हें कोई नहीं दिखता। अगर आप कहीं पे प्रैंक भी करोगे कि वर्ल्ड की कोई सबसे खूबसूरत लड़की साइड में खड़ी है, तभी आपकी तरफ देखोगे, आप कहोगे ये तो कुछ भी नहीं है आपके सामने, पानी कम चाय है, यू नो। तो ये कहीं पे महसूस हो रहा है। ओके, अब देखते हैं प्लूटो के लिए क्या रीडिंग आता है। ओके, ये हम साइड में देखेंगे, लाइट लास्ट में देखेंगे, ठीक है। मैसेजेस यहाँ पे देखते हैं क्या आते हैं मैसेजेस, ठीक है। Two reverse two straight, okay, ये भी काफ़ी अच्छी रीडिंग मुझे दिख रही है। No contact, what is happening in their life, ठीक है। तो ये कौन कौन से कार्ड्स हैं हम देखते हैं, मैं आपको दिखाता हूँ कार्ड्स, ठीक है। चलो, पहला जो कार्ड है वो है किंग ऑफ रॉड्स। अरे वाह, यहाँ भी पहला कार्ड किंग ही आ गया जो कि रिवर्स्ड है, ठीक है। King of rods card reverse आ गया। सेकंड जो कार्ड है वो भी रिवर्स्ड है, देन टू ऑफ पेंटाकल्स, ठीक है। टू ऑफ पेंटाकल्स है यहाँ पे जो कि रिवर्स्ड आ चुका है, ओके। थर्ड कार्ड जो है यहाँ पे वो है थ्री ऑफ पेंटाकल्स। वाह, थर्ड पे थ्री आ गया, थ्री ऑफ पेंटाकल्स, ठीक है, स्ट्रेट है। फोर्थ जो है वो है एस ऑफ रॉड्स, ठीक है, तो एस ऑफ रॉड्स है यहाँ पे, ओके। अब देखो यहाँ पे एक और कार्ड आ गया है जो कि है फोर ऑफ रॉड्स, वाह, फोर ऑफ रॉड्स भी है यहाँ पे, ओके। अब यहाँ पे रिवर्स कार्ड है, ठीक है, एट ऑफ सोर्ड्स, ठीक है, रिवर्स था शायद से रिवर्स ही लूँगा मैं, ओके। नेक्स्ट कार्ड है वो है knight of cups, okay, knight of cups है यहाँ पे रिवर्स्ड, एंड स्ट्रेट कार्ड है जजमेंट, ठीक है, जजमेंट है यहाँ पे, ओके। तो देखते हैं रीडिंग अभी क्या आती है, ओके। सबसे पहला कार्ड है किंग ऑफ रॉड्स जो कि है रिवर्स, ठीक है। पैशन कहीं ना कहीं पे थोड़ी कम पड़ गई है, ओके। एंड ये व्यक्ति थोड़ा सा लाइफ में हारा हुआ महसूस कर रहा है, ओके, शिकार बन गया है, किसी ने शायद इसको बेदर्दी से फटकारा है, मे बी आपके प्यार में कंगाल हो गया है ये व्यक्ति, मतलब इमोशंस को बचे ही नहीं है, यू नो, जो भी थे आपके साथ थे, एंड अब उसके साथ ऐसे कुछ भी नहीं रहे हैं जिसके कारण इसका अपना खुद का वजूद हो, यू नो। सिर्फ पैसे से इंसान अमीर कभी नहीं बनता, ये बात होती है, यू नो। पैसा इंसान को अमीर नहीं बनाता, बल्कि आप कितने खुश हैं वो आपको अमीर बनाता है, यू नो। आपकी खुशी ही वो रीज़न है जो आपको ज़िंदगी में आगे बढ़ाता है ना। कुछ लोग अगर आपने देखा होगा तो कुछ अमीर लोग हैं वो बस बनावटी हंसी लाते हैं, हा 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 मैं बहुत खुश हूँ, वो खुशी नहीं है, यू नो। आप ट्रेन में चढ़ रहे हैं, भीड़ में भी हैं, बस में हैं, रिक्शा से जा रहे हैं, मुझे जल्दी पहुंचना है, फिर भी आपके चेहरे पे खुशी है, वो सच्ची खुशी है, you know, and that is something true, and ये बहुत इंपॉर्टेंट है, यू नो। आप, आपको लगता है कि बस कुछ सोने चांदी जेवर, जेवर से आप थोड़े, यू नो, थोड़ी खुशी खरीद सकते हैं, ऐसा नहीं होता, वो खुशी नहीं मिलती, वो एहसास होता है कि मेरे पास कुछ है जो मैं दिखा सकता हूँ, यू नो। लेकिन ये एहसास टेम्प्रेरी होता है, क्योंकि दुनिया बदलती रहती है, कभी एक जैसी नहीं रहती। तो इस व्यक्ति को एहसास हो रहा है, एहसास हो चुका है कि something is there, you know, king of rods reversed है। पैशन कहीं ना कहीं पे लूज हो रही है, पैशन यू नो जा चुकी है या जा रही है। समवेयर इसको रियलाइज़ हो रहा है कि उसके ज़िंदगी में उसने क्या खोया है एंड क्या पाया है, यू नो।
एंड ऐसा ही होता है, कुछ लोग ज़िंदगी में इतने आगे बढ़ जाते हैं कि फिर वापस आने का मौका ही नहीं रहता। एंड फिर वो कहता है कि मैंने ज़िंदगी में बहुत कुछ खो दिया, गंवा दिया, you know. जैसे कि स्टीव जॉब्स, आपने नाम तो काफ़ी सुना होगा, एप्पल के फाउंडर, ठीक है, एप्पल है एंड पिक्सल, थिंक पिक्सल ही है, पता नहीं एग्जैक्टली, लेकिन डिज्नी जिस पे you know work करती है तो उसमें से है, वो उन्हीं के बनाया हुआ कंपनी है, लेकिन अभी वो डिज्नी के पास है। तो सबने हमेशा उनका एक ही नाम सुना है, एप्पल मतलब स्टीव जॉब्स। लेकिन जब ये व्यक्ति गुजर रहा था, एक्चुअली गुजरा मतलब कैंसर हुआ था इसको, तो उसको रियलाइज़ हुआ और उसने कहा भी कि मैंने अपनी ज़िंदगी वेस्ट कर दी है कहते हुए कि पैसा ही सब इम्पोर्टेंट है, और आज जब मुझे ऐसी बीमारी हुई है और मेरी ऐसी हालत है, what do I have with me, you know. लोग तभी आपका स्वागत करते हैं जब आपके पास पैसा हो, वरना नहीं करते। लेकिन हाँ, कुछ, कुछ ही लोग ऐसे होते हैं जो सिर्फ प्यार के भरोसे आपकी तरफ आते हैं और प्यार ही आपको उनकी तरफ खींचता है। तो इसको एहसास हो रहा है इस व्यक्ति को कि प्यार अमूल्य है, प्यार इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, लेकिन क्या अभी ये प्यार पा सकता है, you know something is there. हालांकि अभी मिक्स फीलिंग्स मुझे मिल रही है, तो मैं क्लियर करूँगा थोड़े से, you know कैसे यहाँ पे आ रही है। देखो यहाँ पे एस ऑफ रॉड्स, ओके, ये थोड़ा सा मिक्स कनेक्शन मिल रहा है, अमालगमेशन मिल रहा है, तो इतना क्लियर साइन नहीं मिल रहा है, लेकिन कहीं ना कहीं पे जो मुझे साइन मिल रहे हैं एंड जो मुझे एहसास हो रहा है वो मैं आपके सामने बयां कर रहा हूँ, ठीक है। देखो ये कोई नई शुरुआत करने की सोच रहा है एस ऑफ रॉड्स, ठीक है। अब आपके साथ भी एक नई शुरुआत हो सकती है, लेकिन कहीं ना कहीं पे लग रहा है कि उसे ज़िंदगी में आगे बढ़ना है, ज़िंदगी में एक नई शुरुआत करनी है। अब नई शुरुआत क्यों, you know. हाँ, आपको खोने का गम है, आपका साथ छोड़ने का गम है, जो कि बहुत बड़ा है, you know. जब आप किसी के लिए गड्ढा खोदते हैं एंड खुद गड्ढे में गिर जाते हैं, you know, और तब वो जो एहसास होता है वो बहुत बुरा होता है। या फिर आप किसी को गड्ढे में गिरा हुआ महसूस करते हैं एंड आप फिर भी आगे चले जाते हैं, तो हाँ वो चीज़ दिल खाती है, you know, मतलब वो जो चीज़ होती है वो आपका कलेजा फाड़ डालती है। कई दिन कई रात आप सो नहीं सकते चैन से। लेकिन फिर इंसान आगे आगे बढ़ते जाता है, तो कहीं ना कहीं पे लग रहा है कि व्यक्ति किसी ना किसी के साथ कनेक्ट करने की कोशिश कर रहा है, you know, उसे ज़िंदगी में एक नई शुरुआत करनी है, something new to start. Definitely ये चीज़ आसान नहीं होगी, ईजी नहीं होगी, लेकिन क्योंकि ये आगे बढ़ चुका है पहले से ही, एंड इसने अगर डिसाइड ही किया है कि मुझे आगे बढ़ना ही है, तो आप इसे कैसे रोक सकते हैं, you know. May be ये व्यक्ति आपके ख्यालों में है, ख्वाबों में है, लेकिन ये व्यक्ति जो करने की सोच रहा है या सोच सकता है वो तो करेगा ही, है ना। आप एक्चुअली उनकी तरफ ध्यान लगा के बैठे हो कि क्या कर रहे हैं एक्चुअली एंड कितने गट्स है इसमें। वैसे देखा जाए तो आपने उनको फ्रीडम दे चुकी है कि ठीक है जो करना है करो, मैंने तुम्हें फ्रीडम दी है, no contact में है, आप फ्री हो अपना कर्म करने के लिए, है ना।
प्यार एक ऐसी अनुभूति है, भावना है जो एक बार चिपक गई तो चिपकती ही रहती है, लाइक च्युइंगम, साथ नहीं छोड़ती, है ना। तो दो फीलिंग होती हैं, एक था अट्रैक्शन है और एक प्यार है। अट्रैक्शन जो है वो कभी-कभी आता है, आता जाता रहता है, जैसे कि बारिश कभी-कभी आती है, है ना। लेकिन प्यार जो है वो दिन और रात की तरह है, आता ही है। दिन के बाद रात, रात के बाद दिन, ये चलता ही है, है ना। तो ये यहाँ पे चल रहा है, एस ऑफ रॉड्स यहाँ पे कहीं ना कहीं पे शुरू हो रहा है। देखो ये कार्ड है यहाँ पे, ये कार्ड कहीं ना कहीं पे मुझे लग रहा है कि आप दोनों से कनेक्ट कर रहा है एंड इनको भी शायद ये एहसास दिला रहा है कि what is the person doing exactly, ठीक है। इनकी आपकी तरफ आने के चांसेस ट्वेंटी परसेंट लग रहे हैं मुझे, दो परसेंट से लेकर ट्वेंटी परसेंट, तो बहुत कम है। लेकिन यहाँ पे जजमेंट कार्ड आ गया। जजमेंट मतलब देखो कोई व्यक्ति पूछ रहा है खुद को कि मैं क्या कर रहा हूँ, you know, क्या मैं सही कर रहा हूँ गलत कर रहा हूँ, you know. देखो आपको चॉइसेस दिए जाते हैं, कुछ करने के लिए आपको चॉइसेस दिए जाते हैं एंड आप सोचते हैं कि ये चॉइसेस क्या है एंड मैं उसमें से कौन सी चॉइस कर सकता हूँ। कई बार आपको लगता है कि ज़िंदगी ने आपको चॉइस ही नहीं दी, आपको ये करना ही पड़ेगा, you know. ये तब सही रहेगा जब आपके पास कोई ऑप्शन नहीं रहता और अगर आपके अपने गट्स हैं, ओके, तो yes you can do that. For example आपने कुछ पुराने फिल्में देखी होगी कि कोई लड़का ट्रेन से भागता है, मुंबई शहर में आता है, करने को कुछ नहीं होता तो बूट पॉलिश करता है, धीरे धीरे आगे बड़ा होता है एंड वही करता है, you know. And कुछ लोग वहाँ से आगे बढ़ते हैं ज़िंदगी में और कुछ तरक्की करते हैं। लेकिन तब ये करना, बूट पॉलिश करना, कितने लोगों में गट्स है कि हाँ मैं ऐसे कर सकता हूँ, है ना। तो ये जो एहसास है कि एक्सेप्ट करना कि हाँ मुझे करना पड़ा, मेरे सामने और कोई चॉइस नहीं था and I was pretty happy about it, you know. कुछ ना करने से तो अच्छा है कुछ अच्छा कर रहे हैं, है ना। कुछ गलत करने से तो लाख गुना अच्छा है कि आप थोड़ा छोटा मोटा काम ही कर रहे हैं, you know. जजमेंट यहाँ पे आ रहा है, मतलब ये व्यक्ति अपने आप से संघर्ष कर रहा है या उसकी अंतरात्मा उसको पूछ रही है कि तू ये क्या कर रहा है। मैं भी इसको पता है कि इसने आपका दिल तोड़ा है या फिर आपसे दिल लगाया है, फिर भी ये ज़िंदगी में आगे बढ़ना चाहता है, तो ये क्या है, you know. तो अट्रैक्शन और प्यार इसके बीच में अगर ये फंसा हुआ है तो एक भंवर है जो ये भंवर में गोता खाएगा ही, ओके। हालांकि अगर ये ऐसा है और अगर आपको एहसास हो रहा है तो इस भंवर से अगर आप निकले और ख़ुद को साइड में रखिए तो ही अच्छा रहेगा, you know. एक स्टोरी मैंने सुनी थी, ओके, आपको बता रहा हूँ। एक मछली होती है, ठीक है, पानी में सात्विक मछली होती है, you know. कितने सारे you know मछुआरे आते हैं एंड पकड़ के चाल चले जाते हैं फिश को, लेकिन ये मच्छी कभी फंस फंसती नहीं। तो इसको कुछ पूछते हैं आजू बाजू के फिश कि ऐसे कैसे, मतलब तुम्हें कभी किसी ने तकलीफ नहीं दी क्या, कुछ नहीं किया? तो उसने कहा कि मैं कभी लोभ नहीं करती, you know.
मैं कभी लोभ नहीं करती एंड जब भी मछुआरा आता है मैं उसके पैर के यहाँ पे खड़ी रहती हूँ। पैर के यहाँ पे खड़ा रहना मतलब एक तो नमन करना और अपनी औकात समझना। तो ये भागती नहीं इधर, मतलब आगे बाकी के फिश की तरह, वहाँ पे खड़ी रहती हैं शांति से, कोई उसे पकड़ नहीं सकता, है ना। तो ये एहसास यहाँ पे इम्पोर्टेंट है, इस व्यक्ति को जानना इम्पोर्टेंट है कि ये सच में क्या है, क्या करने वाला है और क्या करना चाहता है। ये कुछ करना चाह रहा है तो शौक से करे, लेकिन एटलीस्ट अपने दिल को साफ करके करे, है ना। ये तो यूँ हो गया कि आपसे दिल लगाया बिकॉज यू आर ब्यूटीफुल, लेकिन आपका दिल टूटा क्योंकि आपसे भी थोड़ा कम खूबसूरत लेकिन बहुत पैसे वाली कोई उनको मिल रही है। अब क्या है, यू नो, तो ये गंदा एहसास है, ठीक। तो ये थिंग मैं थोड़े साइड में रखता हूँ, ये कार्ड जो भी हुआ है। ठीक। अब देखो यहाँ पे पांच कार्ड बचे हैं, ठीक। देखो यहाँ पे एट ऑफ सोर्ड्स है, ठीक है, ये कार्ड रिवर्स आ गया है, ठीक। एट ऑफ सोर्ड्स का जो कार्ड है वो रिवर्स आ गया है। देखो कहीं ना कहीं पे इस व्यक्ति को एहसास हो रहा है कि अभी इसको बंधन खोल देना चाहिए, ओके। मे बी ये व्यक्ति फ्लर्टेशियस था पहले से ही, ओके, एंड आपको पता था कि ये व्यक्ति ऐसा था, लेकिन कभी आपने इसकी तरफ ध्यान नहीं दिया, तवज्जो नहीं दिया। लेकिन अभी ये व्यक्ति खुद से ही कोशिश कर रहा है, नकाब खुद का उठा रहा है, फेंक रहा है कि हाँ मैं जैसा हूँ मैं वैसी ज़िंदगी जीऊँगा, यू नो। मतलब कुछ लोगों को आदत होती है घमंड करने की, दिखावा करने की, और ये व्यक्ति दिखावा करने में से है शायद से। तो अभी उसको एहसास हो रहा है कि क्या फ़ायदा है घमंड दिखावा करने से, इस, इससे अच्छा है कि जो मैं हूँ वो हूँ, है ना। तो ये चीज़ वो आपको बता रहा है, लेकिन एहसास ये नहीं है, मतलब आपको ये हो रहा है, मतलब इसको पता है कि हाँ आपको तकलीफ होगी, ये देख के कि ये इस व्यक्ति ने पहले आपके साथ प्यार किया या प्यार का नाटक किया, जो भी था, क्योंकि हम इनके नज़रिए से देख रहे हैं, आपके नज़रिए से नहीं। इसने आपके साथ जो भी किया, अब फिलहाल ये व्यक्ति आगे बढ़ रहा है। अब जिसने आपके दिल के साथ खेला है वो किसी और के साथ खेलने जा रहा है, ये एहसास बड़ा चुभने वाला है, है ना। मतलब देखो ना फीलिंग कैसी है कि कोई आपको गुलाब देता है, वही गुलाब आपसे छीन के किसी और को दे रहा है, शायद उससे भी छीन के किसी और को देगा, कितनी तकलीफ होगी। गुलाब का कांटा लगेगा उससे उतनी तकलीफ नहीं होगी जितना इससे तकलीफ हो रही है कि somebody is crushing your heart, you know, and ये बहुत बड़ी बड़ी तकलीफ होती है, यू नो। ये मतलब ऐसे हो गया कि आपके पास सिर्फ पैसे नहीं हैं, इसकी वजह से आप किसी को एडमिट नहीं करना सकते हॉस्पिटल में, और वो व्यक्ति मर रहा है। कैसे होगा एहसास? डॉक्टर सामने है लेकिन हाथ नहीं लगा रहे हैं, व्हाट द हेल, है ना।
तो ये एहसास कहीं ना कहीं पे हो रहा है, ठीक है। अब देखते हैं फोर कार्ड्स जो कि है, थ्री ऑफ पेंटाकल्स, ठीक है। कहीं ना कहीं पे मुझे साइन लग रहा है कि व्यक्ति आपसे एग्जिट करने के बारे में सोच रहा है, क्योंकि this person is trying to get away from you, exit करने के बारे में सोच रहा है। थ्री ऑफ पेंटाकल्स में यहाँ पे तीन लोग दिख रहे हैं, एक ये है, एक आप है और कोई और है। और देखो किसी और को चुन रहा है या फिर चुन चुका है पहले से ही, बस उसके ऊपर उसको स्टैंप मारना बाकी है कि yes I chose you, you know. तो जिस दिन ये चूज़ करेगा उस दिन हो जाएगा, you know, something that will happen. कई बार क्या होता है कि हम सोचते रहते हैं ऐसा वो क्यों कर रहा है, किस लिए कर रहा है, क्या वजह है, लेकिन कुछ चीज़ें होती हैं जो ये कराती हैं या फिर जिसके कारण ये होता है। So what can you do for it, you know, हो रहा है तो हो रहा है, व्हाट एल्स, है ना। तो ये एक चीज़ है। अगर इसने किसी को चुना है कि मैं इसको चुनूँगा, उसके साथ जाऊँगा, जो भी इसके रीज़न है, खुद के पर्सनल होंगे, प्राइवेट होंगे, बिजनेस होगा, तो yes it is something which he need to do, you know, उसके हिसाब से उसे करना चाहिए क्योंकि उसने ऑलरेडी सिलेक्ट किया है, यू नो। कई बार कमिटमेंट क्या होता है कि मतलब आप कमिटमेंट करते हैं कि मैं उससे ही प्यार करती हूँ, ये आपकी कमिटमेंट हो गई। क्या आपने कभी सोचा है कि क्या उसने कभी आपको कमिटमेंट दी है? कोई सिर्फ बोलता है कि हाँ मैंने कमिटमेंट दी, लेकिन बोलने से किसी को लगता है कि मैंने कमिटमेंट थोड़ी दी, I didn't sign a paper, मैंने कोई पेपर तो साइन नहीं किया। तो देखो सोच कैसी है यहाँ पे, है ना। तो ये कहीं ना कहीं पे बर्दाश्त के बाहर है। अब तीन ही कार्ड बचे हैं जो देखते हैं। देखो यहाँ पे है टू ऑफ पेंटाकल्स जो कि है रिवर्स, तो इसने ऑलरेडी चुनाव कर दिया है, लेकिन आप इस वक्त बहुत दुख में, बहुत पेन में मुझे लग रहे हैं। Something is quite painful here, ठीक है। और देखो कोई व्यक्ति अगर खुश है और कोई व्यक्ति रो रहा है तो समथिंग इज ड्रेडेड, है ना, सही बात नहीं होती। लेकिन अगर कोई व्यक्ति ऐसा कर ही रहा है एंड कर चुका है तो आप क्या करोगे, है ना। एक बहुत ही आई थिंक दिल को तड़पाने वाला फ़ोटो था, आई थिंक आज भी आपको यूट्यूब पे मिल सकता है या फिर नेट पे। एक आदमी खड़ा है एंड एक बिल्ली है, भीगी हुई छोटी सी प्यारी सी बिल्ली है, वो उसके शूज़ को यू नो अपने पैर लगा रही है, मतलब खड़ी हो रही है उसके शूज़ के आधार पर और उसकी तरफ देख रही है आशा से, यू नो, दिल दहलाने वाला सीन है। What is that, you know. तो ऐसा अगर है तो I think you are suffering from this kind of thing कि कहीं ना कहीं पे आपको एहसास हो रहा है कि ये व्यक्ति मेरे साथ ऐसे कैसे कर सकता है, यू नो। लेकिन ऑलरेडी अगर किसी ने किसी को चुन लिया है तो क्या करोगे आप, यू नो। मतलब किसी को सिर्फ टाइम पास करना होता है एंड उसके बाद उसे लगता है कि मुझे सच में कोई और चाहिए, तो आप क्या करोगे। अब देखो यहाँ पे दो कार्ड आ रहे हैं जो कि मैं फास्ट रीडिंग करूँगा, ठीक है। ये है नाइट ऑफ कप्स जो कि है रिवर्स्ड। नाइट ऑफ कप्स में यहाँ पे हमें एहसास हो रहा है कि ये व्यक्ति कहीं और दूर जा चुका है, यू नो। जैसे कि एक गाना है, घर आ जा परदेसी तेरा देश बुलाए है, ऐसा मतलब गाना था। तो व्यक्ति ऑलरेडी परदेसी हो चुका है, the person has already chosen someone else. तो अब क्या आप कर सकते हैं? Somewhere this card denotes something like that, the person has already given this to someone else, that this belongs to you.
तो ये गलत एहसास है, लेकिन अगर इस व्यक्ति ने ऐसा किया है तो आप क्या कर सकते हैं। एंड जो फाइनल कार्ड है वो है फोर ऑफ रॉड्स, ठीक है, फोर ऑफ रॉड्स है। एंड यहाँ पे लग रहा है कि व्यक्ति एटलीस्ट एंगेजमेंट या शादी करने का सोच रहा है। विद इन थ्री मंथ्स या सिक्स मंथ्स के बीच में वो ऐसा कुछ सोच सकता है या उसने ऑलरेडी ऐसा किया है। Specially the person looking for honeymoon period and kind of thing, okay, तो ये उसे चाहिए। देखते हैं लव मैसेजेस क्या है यहाँ पे। ओके, लव मैसेज यहाँ पे, you are my dream that comes true, okay, and you are so precious to me, sweet as can be baby of mine, ठीक है। तो कहीं ना कहीं पे लग रहा है कि व्यक्ति किसी और को तवज्जो दे रहा है, ओके, किसी और को कह रहा है कि you are someone special to me, मतलब यही इसका सपना था और यही वो चीज़ थी जो उसे चाहिए थी। जैसे कि यहाँ पे वर्ड आ गया है बेबी, बेबी इज एक्सपेक्टिंग कि जिसके कर्व्स हो, जिसकी बॉडी बहुत ऐसी हो, लचीली हो, and something could be like that, जो अट्रैक्ट हो हो सके किसकी तरफ। तो आई थिंक ये उसको चाहिए था जो उसे मिल रहा है। ये था reading. I hope it could resonate with you. Thank you.